अलो फेंट वेलकम टू माई चैनल अम्बीका कोकिंग एल्डी में आपका सागते दोस्तों तो आए दोस्तों आज हम बनाएंगे ब्रेट की एक गेसी मठाई जो चटपड बन जायती है और खाने में बहुत ही अच्छे लगती है तो चलिए दोस्तों के लिए हमें क्या समगर लगेगी यह मिल्क पाउडर है आता कब खोप रहा है बारी को मोटा दोनों मिक्स कर रहा हुआ यह शक करें दो कब शक करेंगे लिमाई यलो कलर दिया है मैंने दो चुटकी और यह पिसी दाइची है और ब्रेड है यह ब्रेट के में इसे कटिंग कर दी है एक एक पीसे से म आउस मना यह है में कडाई में हम कड़ाया शकर डाल ला लेंगे हा न सबकर के हमाज इसमें डरना है इसलिए हमने सब्कर अलगे हम रूटें आरे यह इसमें पानी के हम भूटेसर दीगे देड़ कप पानी डाल दिया है इसकी चासनी बनाना है हमें कि शकर को अच्छी तरह हमें मिक्स करना है ताकि नीचे लगे नहीं हमाई चासनी बने रहा है अच्छी तरह मिला जाएंगे जब तक सक कर मेर्ट ना हो जाएं में डिम्याज के हमें बनानी चासनी जाकर गुल रही है हमारी दीरे दीरे हमें इसे मिलाते हुएगी चासनी बनाना है हमें इस ट्राप की चासनी बनाना जिसे से हमशकर आपारे बनाते हों चास्नी पर चाड जाती है वैसे हम 10 चास्नी असमें बनाना है ईसे तीन तार के चास्नी लगेगी जीना मिलाते जाएंगे आधा क्बारोच परना चाल के 8 चाल थे निन टाइम नहीं लगेगा कि दिद्रे मिक्स करते जाना है हमें देखते चाहिए इलाइची पाउडर डालती है हमने इसमें इसमें लेवर आप कोई साब ही ले सकते हैं कोई भी एसेंस का यूज़ कर सकते हैं कि हम कलर डाल देंगे इसमें लेमा यह लो कलर कलर पसंद नहीं हो तो आप बिल्कुल ना डालें पोई दिक्कत नहीं है वैसे बहुत अच्छी बन जाती ही मिठाई लेकि कलर से सुन्दता जाता जाती है अच्छी तरह मिलाते जाएंगे बबल सुपर आ रहे हैं चासनी भी हम अभी एक तर्की है जाद अच्छी नहीं बनी है हमें तीत तर्की चाहिए इसमें तुर्णा टाइम लगेगा इसमें मद्दे परी बना रहे हैं इसलिए चासनी पर्फिक्ट बनेगी हमारी एक तरह चुका है हूना और कर दंब टैंगे मिल्क पॉड़ो आदा कब मिल्क पॉड़ो जो मैने आपको बताया हुआ था वह डाल देगे पर ना डाले तो कोई दिक्कत नहीं आज ने कोगो पाउडर डाल सकते हैं चोक्लेट पाउडर डाल सकते हैं जो भी फिर अब आपको चाहिए आप डाल सकते हैं तो इसे तरह मिलाना है लम्ज से ना पढ़े हमारे लग्स टूप जाएगे अब देख लीजिए चास्य हमारी डेडी होने वाली है अब चास्य हमारी डेडी हो चुकी है थंडा कर दूंगी आलका सा इसे चलाते हुए हमारी थंडा करना है चास्य गरम होगी तो आए ब्रेट प्रक इisions नहीं नहीं बनेंगे कि बेंट जो है वो सॉप्ट हो जाएगी कड़क नहीं रहेगी तोड़ा हमें इसे ठंडा ही लगेगी अच्छी ड्राइव है और थोड़ी सी चाति हमाई ठंडी है अब इसमें डाल देंगे आप टोस का यूज भी कर सकते हैं उसे सुखाने की जुरत नहीं होती है वैसे बहुत अच्छे कुरकुरे होते हैं और इस तरह से पलटते चाहिए अच्छी तरह से डिप हो जाएगी तो सुख्ट्रस में हो जाए तो चास्नी उपर आ जाए इस पर देख लीची इस तरह हमाई चास्नी इसके उपर लग चुकी है एक करते होगा हम निकालते जाएंगे इसी तरह सारे वेड़ आपको तयार करने है हम निकालगे प्लेट में इसे अंट रिकृट करेंगे कोफरी के सारो में के ओसे इसा जाएगे हम इसे देने देरे करते हुए इसके ऊपर डालते जाएंगे गेम हिए अच्छी तरह लज़ा एसे अच्छी तरह प्लेट में निकालते जाएंगे इस तरह हमें सारे बेटरून तयार करने हैं बेट के सारे पीछे जिसमें एक एक करते हुए ही चिपकाना है बहुत तेश्ची लगती है बठाई आप भी ट्राय करें बताईए बनाएं आप र는지 सारे लग चुके हैं किस तरुनन जहारा रही है मरें मिठाई है कब uh हो चुकी है अब इसे हम डेको डिवर करेंगे ये घूलाब कात्या टकी तो देखिया कि अच्छी लग रही है माने मिठाई तो आई हे दोस्टो बनाई हे दोस्टो गाई हे दोस्टो हे लाई दोस्टो